आज की वीडियो में समझेंगे आटोकलेव के बारे में और देखेंगे इसके क्या-क्या पार्ट्स होते हैं साथ इसको यूज कैसे किया जाता है तो यह है autoclip, dentistry में widely use होता है sterilization के लिए, pressure cooker के जैसा यह दिखता है, इसको हम modified pressure cooker या modified boiler भी बोल सकते हैं, तो इसको use कैसे करना है समझेंगे, पहले इसके parts को समझ लेते हैं, यह इसका lid है, जिसको अभी खोलते हैं, पहले उपर को हम समझ लेते हैं, तो यहाँ पर एक pressure gauge दिया हुआ है, जब steam बनना start होती है, तो pressure हमको यहाँ पर show होने लगता है, उसके बाद यहाँ पर double safety valve दिये हो सामने इसमें एक additional timer दिया हुआ है, जो time हम set कर सकते हैं, उसके बाद एक alarm को वो देता है, वहाँ पर आके हम बंद कर सकते हैं, इस plug को autoclave के इस वाले part में हम plug-in करते हैं, यहाँ लगाते हैं, और यह दूसरा part है, इससे हम current supply करते हैं, तो चलिए इसके lid को खोलते हैं, अंद यह जो lid है, जिसका यह वाला जो part है, अंदर वाला part है हमेशा, आपके opposite होना चाहिए, तो जो pressure से steam आती है, वो आपके उपर नहीं आती, तो यहाँ आपको ऐसे पकड़ना है, और opposite side में आपको हमेशा open करना है, इसके साथ आता है एक instrument drum, जिसमें हम सारे instruments हम रखते हैं, जो बाहर इसके एक lid दी हुई होती है, इसको हम sterilize करते हैं, तो इनके pores को खोल देते हैं, जो steam है, अंदर जाने को अलाओ करता है, और अंदर जाके यह sterilize करता है, जब sterilization कंप्लीट हो जाता है, तो इस lid को हम side में करके बंद कर देता है, तो जो भी instrument अंदर है, वो sterilize रहते हैं, इसके अंदर अब देखे एक छोटा ट्राइपोड दिया हुआ है इंस्ट्रूमेंट ड्रम को रखने के लिए और एक कॉइल दी हुए जो पानी को गरम करती है अब देख लेते हैं इसको यूज कैसे करना है तो इसमें हम पानी फिल करेंगे पानी कितना लेना है हमको यहाँ पर वाटर लेवल दिया हुआ है हमारी जो कॉइल है पूरा डूबी रहे इसके आद हम यह चोटा ट्राइपोड रखते हैं जो भी इंस्ट्रूमेंट है इसमें फिल करके अंदर रखते हैं उसके पहले आपको इसके होल्स को उपन कर देना है इसके बाद हम अंदर रखेंगे ऐसा है और फिर हम लिट को लगा देते हैं लिट लगाने के बाद है जो प्रेसर रेगुलेटिंग वाल्वे इसको आपको अच्छे से टाइट कर देना है और फिर plug-in करना है जैसे पानी गराम होगा इस्टीम बनना स्टार्ट होगी तो वो हमें स्प्रेसर गेज में दिखने लगता है जब 15 LBS पर आ जाता है विशलिंग होती है वहां से आपको 15-20 मिनिट टाइम पर इसको set कर देना है जब time complete हो जाएगा तो यह अलान देगा देखिए इस टाइप से यहां पर आपको switch off कर देना है इसको ऐसे ही फोड़ देना है अगर आपके autoclave में timer नहीं दिया हुआ है तो जब 15 LBS पर आता है वहां से आप measure कर सकते हैं 15-20 मिनिट और उस time के बाद आपको switch off कर देना है और open करने के लिए जब पहले हम पूरे pressure को release करेंगे pressure regulating wall से जब pressure पूरा निकल जाएगा उसके बाद हम इसको open करेंगे open कैसे करना है यह आपको हमने बताया तो ऐसे हम autoclave को use करते हैं तो आज की वीडियो में इतना ही अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को like कर दे share कर दे अपने friends के साथ और comment section में आगर बताएं किन topics पर आप और अदिक वीडियो देखना चाहते हैं जाने से बढ़े subscribe कोरना ना हम